तो स्वागत है आपका आपके चैनल में। अगर आपका WhatsApp account hack हुआ है या हैक होने से बचाना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पे आ गए हो। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा, तीन बातें बताऊंगा आप WhatsApp को हैक होने से कैसे बचा बचा सकते हो ये मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पर आपको क्या होता है कि मार्केट में बहुत ज़्यादा मोड ए पी के आ रहे हैं, तो आपको प्ले स्टोर पे जाके पहले वाला WhatsApp जो है वो अनइंस्टॉल कर देना है और फिर से डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको मैं अंदर एक सेटिंग बताऊँ, तीन सेटिंग बताऊंगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप ध्यान से वीडियो को देखना। तो यहाँ पर थ्री डॉट पर ऊपर क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर WhatsApp, ये यहाँ पर क्या होता है कि क्यू आर कोड दिखता है दोस्तों, अगर किसी ने स्कैन किया हुआ हैक करके तो यहाँ पर दिख जाएगा आपको। तो यहाँ पर ओके करता हूँ, मेरा तो क्यू आर कोड जो है किसी ने स्कैन नहीं किया, तो अगर स्कैन किया हुआ होता तो यहाँ पर ऊपर आ जाता कि आप डिलीट कीजिए, ठीक है। तो अभी तो मेरा जो है वो सही सलामत है, मुझे कोई डरने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको यहाँ पर आपका दिखेगा कि आपका क्यू आर कोड किसी का दिखाई दे रहा है, मतलब आपका WhatsApp account hack हो चुका है, आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं, इसमें आप डिलीट कर सकते हो, ऊपर डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, क्यू आर कोड के ऊपर।
तो
तो आपको तीसरी सेटिंग बताओ, सेटिंग में आना है, चैट्स में आना है और chat बैकअप में आना है और यहाँ पर आपको chat बैकअप, ठीक है, नीचे दिख रहा है chat बैकअप, यहाँ पर बैकअप टू गूगल ड्राइव यहाँ पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको नेवर रहना चाहिए, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर किसी की मेल आईडी दिखती है, मतलब आपको ओनली वन टैब बैकअप है, आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। आपको देखना है कि आपको यहाँ पर किसी की मेल आईडी दिखाई दे रही है या नहीं। अगर किसी की मेल आईडी दिखाई दे रही है तो आपको डिलीट करने का ऑप्शन मतलब ऊपर नेवर होना चाहिए, ठीक है। तो मेरा भी नेवर है। तो ये बहुत तीन सेटिंग्स का तीन सेटिंग्स आपको देखनी चाहिए कि आपका WhatsApp account hack तो नहीं हुआ। तो मुझे comment में बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, मतलब अच्छी लगी होगी तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, नीचे comment करना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते किसी ऐसे ही अगले वीडियो में, ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। धन्यवाद।